जायके की जुबां है शमा।
ट्वाइस हेल्थ फार्मूला के साथ Shama cooking oil and Shama Banaspati बोले दिल की बोली।
ये हुई मुकम्मल एहतियात की बात। पुलायर।
एक, तीन, पाँच, दस और तीस लीटर की पैकिंग में दस्तयाब है।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं ANN news और मैं हूं तिहामा आज़म। न्यूज़ Bulliton के आगाज़ पर आपको बताते चलें कि इंसानियत सोज़ और दिल दहला देने वाले सानिहे आर्मी पब्लिक स्कूल को छः बरस बीत गए, लेकिन इस सानिहे को याद करके कौम का गम आज भी ताज़ा है। छः साल कबल इल्म दुश्मनों ने मासूम बच्चों को दहशतगर्दी का निशाना बनाया था और 16 दिसंबर 2014 को मुहाजिरीन के रूप में पाकिस्तान में दाखिल होने वाले सफ़ाक दहशतगर्दों ने मकामी अफराद की मदद से आर्मी पब्लिक स्कूल पर हमला किया था और हसूल इल्म में मगन बच्चों पर फायरिंग कर दी। वाक़े की इतला मिलते ही सिक्योरिटी फोर्सेज ने स्कूल का घेराव किया और खुदकार असले से लेस कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के छह खुदकश हमला आवरों को तहवील में ले लिया और खुदकार असले से लेस कलअदम तहरीक तालिबान पाकिस्तान के छह खुदकश हमला आवरों को तवील ऑपरेशन के बाद हलाक किया था। वज़ीर आज़म इमरान खान ने आज पेशावर का एक रोज़ा दौरा किया। वज़ीर आज़म की हयाताबाद स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आमद पर वज़ीर आला महमूद खान, गवर्नर शाह फरमान और सूबाई वज़ीर ख़जाना तैमूर सलीम झगड़ा ने इस्तकबाल किया। तकरीब शुरू होने से पहले वज़ीर आज़म और शुरका ने सानिया आर्मी पब्लिक स्कूल के शुहदा के एहतराम में एक मिनट की खामोशी इख्तियार की। हयाताबाद क्रिकेट स्टेडियम की बैनुल अक़वामी क्रिकेट के लिए अपग्रेडेशन मनसूबे का संगे बुनियाद रखा। शायकीन के लिए बैठने की जगह को बढ़ाने, डिजिटल स्कोर बोर्ड और जनरल पब्लिक स्टैंड के अलावा दीगर तमाम ज़रूरी तौसीई काम से स्टेडियम में आईसीसी मैचेस मुनक्किद कराए जा सकेंगे। अफगान तालिबान सियासी कमीशन के वफद मुल्ला अब्दुल गनी बरादर की सरबराही में वजारत खारजा में वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी से मुलाकात। वज़ीर खारजा ने अफगान वफद को वजारत खारजा आमद पर खुशामदीद कहा। मुलाकात में वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि अफगान तालिबान के वफद के साथ होने वाली गुज़श्ता दो नशिस्तें इंतहाई सूदमंद रहीं। दोहा में अमरीका तालिबान के दरमियान तय पाने वाले अमन मुआहिदे में पाकिस्तान ने अपना मुमकिना मुसाहिलाना किरदार अदा किया। बैनुल अफगान मुज़ाकरात के हवाले से कवायद ज़वाबित पर इत्तफाक इंतहाई खुश आइंद है। पाकिस्तान शुरू ही से कहता चला आ रहा है कि अफगानिस्तान में क़याम अमन का वाहिद रास्ता नतीजा खैज़ और जामिया मुज़ाकरात का इनकाद है। पाकिस्तान अफगानिस्तान में देरपा और मुस्तकिल क़याम अमन का मुतमन्ना है।
अपोजिशन का इस्तीफों का एटम बम फुलझड़ी निकलेगा। वफाकी वजीर दाखिला शेख रशीद ने कहा है कि अपोजिशन ने इस्तीफों का एटम बम चलाने की धमकी दी है, जो सिर्फ फुलझड़ी निकलेगा। शेख रशीद ने इस्लामाबाद में एफ आई ए हेडक्वार्टर्स के दौरे के मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि एफ आई ए को अवाम दोस्त महकमा बनाने की हिदायत की है। साइबर क्राइम विंग में दो हज़ार भर्तियां करने की हिदायत कर दी। वजीर दाखिला ने कहा कि ई सी एल और ब्लैक लिस्ट में नाम कम करने का हुक्म दे दिया। एफ आई ए से कहा है कि बिला वजह लोगों के नाम न रखे जाएं। ई सी एल में चार सौ लोग हैं और ब्लैक लिस्ट में भी बहुत लोग हैं। All Pakistan oil tankers contractors association की हड़ताल, ईंधन सप्लाई मुअत्तल। All Pakistan oil tankers contractors association के मुतालबात की मंजूरी के लिए हड़ताल कर दी, जिससे रावलपिंडी, इस्लामाबाद समेत मुतअद्दिद इलाकों को पेट्रोल और डीजल की सप्लाई मुअत्तल हो गई। ऑयल टैंकर्स के औकात कार में रद्दोबदल के खिलाफ ऑयल टैंकर्स कॉन्ट्रैक्टर्स ने हड़ताल की है, जिसके नतीजे में पेट्रोल पंप्स पर पेट्रोल बहरान पैदा होने का खदशा है। Oil Pakistan oil contractor association के जनरल सेक्रेटरी नुमान भट्ट का कहना था कि रावलपिंडी इंतजामिया ने दिन में ऑयल टैंकर्स के दाखिले पर पाबंदी आयद की है, जो काबिल अमल नहीं। इंतजामिया ने मुज़ाकरात भी किए और सेक्रेटरी पेट्रोलियम को खतूत भी अरसाल किए, लेकिन किसी मसले के हल के लिए संजीदगी नहीं दिखाई दी। मौजूदा औकात की पाबंदी में oil tankers petrol diesel supply नहीं कर सकते। मुतालबात की मंजूरी तक हड़ताल करेंगे। मुल्क भर में कोरोना वायरस से एक दिन में एक सौ पांच अफराद जिंदगी की बाजी हार गए, जबकि चार लाख से जायद अफराद इस जानलेवा मर्ज में मुब्तला हो चुके हैं। National command and operation centre की जानिब से जारी करदा अदाद शुमार के मुताबिक गुज़िश्ता चौबीस घंटे में मुल्क भर में अठतीस हजार अट्ठाईस कोरोना टेस्ट किए गए, जिसके बाद मजमूई कोविड नाइन्टीन टेस्ट की तादाद इकसठ लाख छत्तीस हजार सात सौ निन्यानवे हो गई है। इमरान खान ने इस्तीफा ना दिया तो दमादम मस्त कलंदर होगा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि इमरान खान ओहदा छोड़ें तो जमहूरी कुव्वतें आपस में बात कर सकती हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि इमरान खान इकतीस जनवरी तक मुस्ताफ़ी हो जाएं, वरना दमादम मस्त कलंदर होगा। लॉन्ग मार्च और इस्तीफों के एटम बम इस्तेमाल करने के लिए हिकमत अमली अपनाएंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी ने कहा है कि हुकूमत ने ए पी एस के बच्चों को लावारिस छोड़ा है। हम वजीर आजम का इस्तीफा इसलिए भी मांगते हैं कि यह हुकूमत कोई कोशिश नहीं कर रही कि ए पी एस के कातिलों को जेल में डाले। मुल्क में चीनी, आटा और गैस का बहरान चल रहा है। अवाम मुश्किलात का शिकार हैं। गुर्बत की शरह अफगानिस्तान से भी ज्यादा हो चुकी है। हमारा एक ही फैसला है कि हुकूमत को घर भेजना है। न्यूज़ Bulliton से फिलवक्त इतना ही। मज़ीद तफसीलात के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट A N N H D dot T V.
अल्हम्दुलिल्लाह, अल्फला मॉडर्न सिटी, जिसका शुमार मुल्तान के कामयाब तरीन हाउसिंग प्रोजेक्ट्स में होता है, हमने जो वादा किया वो पूरा किया। तरक्कियाती काम तकरीबन नब्बे फीसद मुकम्मल हो चुके हैं। सिर्फ चंद प्लॉट्स बहुत अच्छी लोकेशन पर बाकी हैं। हमारे प्लॉट होल्डर्स दूसरों से ज्यादा मुतमईन नजर आते हैं क्योंकि इन्वेस्टमेंट और।